अभी हाल ही में अर्थव्यवस्था वार्षिकी 2022 जारी की गई है। यानी कि कहने का मतलब है कि अर्थव्यवस्था में क्या उपलब्धियां हासिल की हैं इसके बारे में बताया गया है। और आप देखेंगे इस तरह की छोटी-छोटी ये क्लासें लग-, रखी जा रही हैं और इनसे आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। चाहे आप लोग सिविल सर्विस की तैयारी कर रहे हो, स्टेट PCS की तैयारी कर रहे हो, या और भी वनडे एग्जाम होते रहते हैं, सेंट्रल लेवल पर तमाम एग्जाम होते रहते हैं और आपके स्टेट लेवल पर भी तमाम एग्जाम होते रहते हैं। और इसीलिए मैं कहता हूं कि आप लोग जिस भी एग्जाम की तैयारी करें उसके पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देख लिया करिएगा। तो एक तो सबसे बड़ी उपलब्धि आप लोगों ने हासिल की है कि आपकी अर्थव्यवस्था पांचवी बड़ी अर्थव्यवस्था बन चुकी है और इसकी बाय बाई भी हम लोगों ने खूब लूटी है। तो भारत विश्व की पांचवी बड़ी अर्थव्यवस्था बन चुका है। कोविड नाइन्टीन के कारण के बाद वर्ष 2022 की में भारतीय अर्थव्यवस्था के लिए बेहतर वर्ष रहा है और इस वर्ष दुनिया के सबसे विकसित देशों की तुलना में भारत की विकास दर स्थिर रही है। और अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के सितंबर के आंकड़ों के मुताबिक एक दशक पूर्व जहां भारत की जीडीपी विश्व में ग्यारहवें स्थान पर थी, वहीं इस वर्ष भारत विश्व की पांचवी बड़ी अर्थव्यवस्था बन चुका है। आईएमएफ के बारे में आपको बता देता हूं। इसके बाद देखिए बहस का मुद्दा है कि किस तरह से आगे बढ़ी, किस तरह से पीछे हटी, ये बहस का मुद्दा है। क्योंकि आप देखिए कि जो आपका ब्रिटेन है उसकी अर्थव्यवस्था गिरी है, लेकिन हमारे मुकाबले में ज़्यादा गिरी है, इसलिए हम लोग आगे आ चुके हैं। तो वो अलग बहस का मुद्दा है, लेकिन हाँ हम लोग पांचवें नंबर पर पहुंच चुके हैं। आईएमएफ यानी कि इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड की बात कर रहा हूँ, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की, जिसकी स्थापना 27 दिसंबर 1945 में हुई थी। एक अंतर्राष्ट्रीय मौद्रिक सहयोग को बढ़ावा देना इसका उद्देश्य है, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को सुगम बनाना, स्थायी आर्थिक विकास को बढ़ावा देना, भुगतान संतुलन की कठिनाइयों का सामना करने वाले सदस्यों को भी संसाधन उपलब्ध कराना इसका काम है। आईएमएफ ने 2027 तक भारत की चौथी अर्थव्यवस्था बनने का अनुमान भी लगाया है और दुनिया की जीडीपी का भारत का योगदान 3.5% है। वर्ष 2022 में भारत की नॉमिनल जीडीपी 3.8 ट्रिलियन डॉलर रही और राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय यानी कि एनएसओ के आंकड़ों के अनुसार 2022 में अप्रैल से जून के दौरान भारत का ग्रॉस वैल्यू एडेड यानी जीवीए 12.7% बढ़ा। कितना? 12.7% तक बढ़ा। और लंदन, ये आप देखेंगे कि लंदन के consultancy centre for economics and business research ने 2037 तक भारत की तीसरी आर्थिक महाशक्ति और 2035 तक 10 ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था बनने का अनुमान लगाया है। इस उपलब्धि के पीछे जिन प्रमुख योजनाओं का विशेष आधार रहा है उनमें आत्मनिर्भर भारत, डिजिटलीकरण, प्रत्यक्ष लाभार्थी हस्तांतरण योजना, जीएसटी, दिवालियापन अधिनियम आदि प्रमुख हैं। चलिए, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। एक और आप लोगों को बात बता दूं, यहाँ आप देखिए कि जी किसकी जीडीपी की बात हुई है। ये जीडीपी आखिर क्या होता है?
जीडीपी क्या है? तो आप लोगों को बता दूं कि जीडीपी किसी एक साल में देश में पैदा होने वाले सभी सामानों और सेवाओं की कुल वैल्यू को जीडीपी या सकल घरेलू उत्पाद कहते हैं। और जेडी जीडीपी से किसी देश के घरेलू उत्पाद का व्यापक मापन होता है और देश की आर्थिक स्थिति को समझा जाता है इससे। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। यहाँ एक और जीबीए भी हुआ है, जीवीए, ये क्या है? जीबीए क्या है? ये आप देखेंगे कि सकल मूल्य वर्धित या ग्रॉस वैल्यू एडेड। अर्थशास्त्र में किसी भी क्षेत्र, उद्योग, अर्थव्यवस्था या व्यवसायिक क्षेत्र में उत्पादित माल सेवाओं के मूल्य की माप होती है और राष्ट्रीय खातों में जीबीए उत्पादन शुल्क मध्यवर्ती खपत होता है और यह राष्ट्रीय खातों के उत्पादन खाते का एक संतुलन मद भी है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। इसमें 2022 में आपने देखा है कि एक और मुद्दा चर्चित चर्चा में रहा है, वो है महंगाई। और भारत की अर्थव्यवस्था में सबसे चर्चित मुद्दा है और यह साल शुरू होने पर ही खुदरा मुद्रास्फीति 6% से ऊपर थी। इसके बाद रूस यूक्रेन युद्ध शुरू हुआ और जिसके बाद कच्चे तेलों के दाम में बढ़ोतरी के साथ महंगाई अपने चरम पर पहुंची। अप्रैल में खुदरा मुद्रास्फीति सात दशमलव नौ दस प्रतिशत की दर के साथ आठ साल के सबसे ऊंचे स्तर पर पहुंची। मई तक आरबीआई इस दर को नियंत्रित करने में असफल रही। आरबीआई ने कि रिजर्व Bank ऑफ इंडिया की बात हो रही है, बैंकों का Bank भी कहते हैं और एक अप्रैल 1935 में इसकी स्थापना हुई थी। मुंबई में हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। मुद्रास्फीति कहने का मतलब होता है कि महंगाई से, लेकिन आप देखेंगे कि इसमें क्रय शक्ति रुपए की घट जाती है। यानी कि कहने का मतलब है कि आप देखिए जो काम पहले पचास रुपये में हो रहा था उसी काम को करने के लिए अब सौ रुपये हमें देने पड़ रहे हैं। काम तो उतना ही है लेकिन पैसा बढ़ रहा है। कच्चे तेलों के दाम में बढ़ोतरी के कारण भारत का विदेशी मुद्रा कोष भी खाली हो रहा है। इसके बाद रुपए की गिरती वैल्यू ने महंगाई को और ज़्यादा बढ़ा बढ़ाने का काम किया। जहां साल की शुरुआत में डॉलर पचहत्तर रुपये के आसपास था, वहीं बयासी रुपये के ऊपर पहुंच गया। और अक्टूबर के आंकड़ों के अनुसार महंगाई लगातार नौ महीने नौ महीने में छः परसेंट की आप देखेंगे दर से ऊपर रही है। नवंबर महीने में रिटेल महंगाई छः परसेंट से नीचे आकर पाँच दशमलव आठ फीसदी पर रुकी। हालांकि महंगाई के मामले में भारत की स्थिति अन्य देशों से बेहतर है और यह राहत की बात है, क्योंकि कई देशों में महंगाई दर 40 साल के सबसे ऊपर स्तर पर पहुंच चुकी है। हमारा पड़ोसी श्रीलंका आर्थिक तंगी से जूझ रहा था। रेपो रेट, आरबीआई ने काफी समय बाद इस साल रेपो रेट में कई बार बढ़ोतरी की है। रेपो रेट वह ब्याज दर है जिस पर आरबीआई बैंकों को अल्पकालिक धन उधार देता है। आरबीआई रेपो रेट बढ़ाता है तो मार्केट में लिक्विडिटी कम हो जाती है, जिसके चलते महंगाई में कमी होती है। साल में पहली बार पहली बार मई में रेपो रेट में जीरो दशमलव चालीस परसेंट की बढ़ोतरी की गई थी, जिसके बाद लगातार तीन बार रेपो रेट में जीरो दशमलव पचास जीरो दशमलव पचास प्रतिशत की वृद्धि की गई और दिसंबर में जीरो दशमलव पैंतीस प्रतिशत की बढ़ोतरी की गई और इस बड़ी दर के साथ रेपो रेट छह दशमलव पच्चीस प्रतिशत तक पहुंच गई है। रेपो रेट और महंगाई में सीधा संबंध होता है और इसके तहत तरह से समझिए कि जब Bank कम ब्याज दर पर लोन देती है तो लोग ज़्यादा पैसा उधार लेते हैं और बाजार में नकदी बढ़ती है, जिसके चलते लोगों की खरीदने की क्षमता बढ़ती है और इस वजह से रेपो रेट बढ़ाया जाता है, जिसके चलते Bank के लोन पर ब्याज बढ़ जाता है और लोगों की खरीदने की क्षमता कम होती है और इससे महंगाई भी कम होती है। जब आपके पास पैसा ही नहीं होगा तो आप खर्च क्या करेंगे। डॉलर बनाम रुपया, महंगाई के साथ रुपये का लगातार कमजोर होना भी भारत के लिए इस वर्ष की बड़ी समस्या रही है। चूंकि भारत निर्यात से ज़्यादा आयात करता है, इसलिए विदेशी मुद्रा भंडार में डॉलर तेजी से घट रहा है। हालांकि निर्यात के लिए रुपये का कमजोर होना अच्छा है। दरअसल डॉलर मजबूत होने के पीछे का प्रमुख कारण अमेरिका का फेडरल Bank कोविड नाइन्टीन के दौरान बढ़ी हुई लिक्विडिटीज को कम कर रहा है और जिसके चलते निवेश की ब्याज दर बढ़ाई जा रही है। इसलिए उच्च ब्याज दर के कारण दुनिया भर से डॉलर अमेरिका में निवेश किया जा रहा है और वैश्विक बाजार से डॉलर कम हो रहा है। इस कारण डॉलर के मुकाबले दुनिया की तमाम देशों की करेंसी कमजोर हुई है। और जहां साल की शुरुआत में डॉलर पचहत्तर रुपये का था, वहीं अब आप देखिए बयासी रुपये के प्लस पहुंच चुका है। एक आप देखें भारतीय फॉरेक्स रिजर्व, फॉरेक्स रिजर्व भारत विदेशी मुद्रा भंडार लगातार कम हो रहा है। 2022 की शुरुआत में कुल विदेशी मुद्रा भंडार छह सौ तैंतीस दशमलव इकसठ बिलियन अमेरिकी डॉलर था और दिसंबर 2022 में ये विदेशी मुद्रा भंडार सत्तावन दशमलव एक करोड़ डॉलर घटकर पाँच सौ तिरसठ दशमलव पाँच अरब डॉलर की कमी आई है। यह भंडार दिसंबर के पहले सप्ताह में पाँच सौ चौंसठ दशमलव एक अरब डॉलर था। स्वर्ण भंडार 150 मिलियन अमेरिकी डॉलर से घटकर चालीस दशमलव आप देखेंगे पाँच सौ उन्यासी बिलियन अमेरिकी डॉलर रह गए। विदेशी मुद्रा भंडार में विदेशी वस्तुओं के अलावा बॉन्ड, स्वर्ण भंडार, ट्रेजरी बिल, अन्य सरकारी प्रतिभूतियां भी इसमें शामिल होती हैं और इसमें सबसे बड़ी हिस्सा करेंसी, विदेशी करेंसी का रहता है। और फरवरी के अंत में रूस यूक्रेन युद्ध के बाद से भारत की विदेशी मुद्रा भंडार में तेजी से गिरावट आप देखेंगे आई थी और गिरावट वैश्विक आयात महंगा होने के कारण दर्ज हुई। और इसके साथ ही रुपये की तरलता को संतुलित करने के लिए डॉलर बेचा भी गया है और जिसके चलते भी डॉलर की कमी आई है। एक और याद रखिएगा आप लोग कि अधिकतर व्यापार हम लोग डॉलर में के डॉलर में ही करते हैं। जीडीपी की वृद्धि दर, हाल ही में विश्व Bank ने चालू वित्त वर्ष 2022-23 के लिए भारत के सकल घरेलू उत्पाद यानी कि जीडीपी की वृद्धि दर के अनुमान को 6.5 प्रतिशत से बढ़ाकर 6.9 प्रतिशत कर दिया है। अब आप लोग कहोगे कि ये वर्ल्ड Bank क्या है, विश्व Bank की बात हो रही है। और वर्ल्ड Bank की बात करें तो आप देखेंगे कि इसकी स्थापना कब हुई थी बताइए। इसकी स्थापना हुई थी दिसंबर 1944 में। वॉशिंगटन डीसी में इसका हेडक्वार्टर यूएसए में देखने को मिलेगा। और अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय संस्थान है जो निम्न और मध्यम आय वाले देशों की सरकारों को पूंजी परियोजनाओं को आगे बढ़ाने के उद्देश्य से ऋण और अनुदान देती है। और इससे पहले सांख्यिकी एवं कार्यक्रम कार्यान्वयन मंत्रालय की ओर से जीडीपी के आंकड़े जारी किए गए थे।
और जिसके मुताबिक मौजूदा वर्ष वित्त वर्ष 2022-23 की दूसरी तिमाही यानी कि जुलाई से सितंबर के बीच देश की अर्थव्यवस्था ने छह दशमलव तीन फीसदी की दर से विकास किया है। और पिछले वित्त वर्ष यानी कि 2021-22 की जीडीपी की वृद्धि दर आठ दशमलव सात प्रतिशत रही थी। अगर विश्व Bank का यह अनुमान सही साबित होता है तो जीडीपी वृद्धि वर्ष वृद्धि दर वित्त वर्ष 2022-23 के 21-22 के मुकाबले घट जाएगा। और कोरोना महामारी ने बहुत प्रभावित किया और बहुत सारे कारण रहे हैं। बढ़ती महंगाई पर काबू कर पाने के लिए दे, सभी देश के केंद्रीय Bank अपनी ब्याज दर बढ़ा रहे हैं। इसके चलते Bank के लगभग विश्व के लगभग सारे देशों की जीडीपी का पर प्रभाव दिखाई दे रहा है। साथ ही चीन का लॉकडाउन विश्व के सप्लाई चेन को प्रभावित भी कर रहा है। इस कारण भी दुनिया में मंदी की दर में बढ़ोतरी हुई है। और सकल घरेलू उत्पाद यानी कि जीडीपी किसी दिए गए वर्ष में देश में उत्पादित सभी वस्तुओं और सेवाओं का कुल मूल्य है। उसे आसान भाषा में देश की मार्क सीट कहा जा सकता है, जो देश की आर्थिक गतिविधियों के स्टेटस को दिखाती है। डिजिटल रुपया, रिजर्व Bank ने एक दिसंबर को डिजिटल रुपये का पायलट प्रोजेक्ट लॉन्च किया है और जिसके तहत डिजिटल रुपये का आम जनता के लिए मार्केट में लाया गया है। और यह पायलट प्रोजेक्ट दिल्ली, मुंबई, बेंगलोर और भुवनेश्वर में लॉन्च किया गया है। इसका थोक इस्तेमाल परीक्षण एक नवंबर को किया गया था। डिजिटल रुपया एक टोकन होता है। ये मार्केट में चल रहे सिक्कों और नोटों के के जैसा ही होता है। यह नॉर्मल नोटों और सिक्कों के साइज में ही होता है, लेकिन इसे आप पर्स में नहीं रख सकते, इसे आप मोबाइल वैलेट में सॉफ्ट कॉपी में रख सकते हैं। और ये मोबाइल के माध्यम से ही खर्च किया जाएगा। यह आम जनता के पास बैंकों के माध्यम से आएगा और इसे बैंकों के पास ही जमा किया जा सकेगा और इस पैसे पर कोई ब्याज नहीं मिलेगा। इसका बड़ा फायदा है कि इसे डिजिटल से कैश भी डिजिटल से कैश में भी बदला जा सकेगा। और जो पैसे एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाने होते हैं उसमें खर्च आता है, फट जाते हैं उस पर भी खर्च, छपने में खर्च आता है, उसमें भी रोक लगेगी, इससे खर्चे में कमी आएगी। स्टार्टअप्स और यूनिकॉर्न्स का उदय, कोरोना लाए मंदी के डर और तमाम चुनौतियों के पीछे छोड़ते हुए वर्ष भारत वर्ष 2022 की जनवरी से जुलाई के बीच समय में स्टार्टअप्स यूनिकॉर्न के मामले में चीन से आगे निकल गया है। और जनवरी से जुलाई के बीच भारत में 14 स्टार्टअप्स यूनिकॉर्न बने, जबकि चीन में सिर्फ 11 स्टार्टअप यूनिकॉर्न बने। स्टार्टअप नई आइडिया वाली एक ऐसी कंपनी है जिसमें हाल ही में अपना कामकाज शुरू किया था और स्टार्टअप सफल होने के बाद ये बड़ी कंपनी के तौर पर अपनी पहचान बना लेते हैं। नए उद्यम, नए व्यवसाय को स्टार्टअप कहते हैं। यही स्टार्टअप आगे चलकर यूनिकॉर्न बन जाते हैं। स्टार्टअप यूनिकॉर्न एक अरब डॉलर से ज़्यादा वैल्यू वैल्यूएशन वाला स्टार्टअप होता है। भारत में स्टार्टअप से यूनिकॉर्न बनने के लिए मिनिमम समय छः महीने और मैक्सिमम समय छब्बीस वर्ष है। और स्टार्टअप इंडिया अभियान 16 जनवरी 2016 को जारी किया गया था, इस शुरू किया गया था, जिसके बाद देश में मान्यता प्राप्त स्टार्टअप की संख्या पचहत्तर हज़ार से अधिक हो गई है। और वर्तमान में आप देखेंगे भारत विश्व में स्टार्टअप के मामले तीसरे स्थान पर है या 108 यूनिकॉर्न है, जबकि पहले स्थान पर अमेरिका, दूसरे पर चाइना देखने को मिलेगा। स्टार्टअप के प्रमुख क्षेत्रों में आईटी सर्विस सेक्टर तेरह प्रतिशत, हेल्थ और बायोलॉजी सेक्टर नौ प्रतिशत, शिक्षा का सात और पेशेवर और व्यवसायिक सेवाओं का पाँच प्रतिशत, कृषि का पाँच प्रतिशत, खाद्य और पेय पदार्थों का पाँच प्रतिशत योगदान देखने को मिलेगा। क्रिप्टो क्रैश, ये आप देखेंगे कि जहां वर्ष 2021 में क्रिप्टो और एनएफटी यानी नॉन फंगिबल फंजिबल टोकन के लिए स्वर्ण युग था, तो वहीं 2022 इसके लिए पतन का काल रहा है। और इस वर्ष अधिकांश क्रिप्टो करेंसी की कीमतों में भारी गिरावट हुई है। टेरा लूना के पतन के साथ बाजार अस्थिर हो गया है और इसके बाद स्थिति तब और बिगड़ गई जब एफटीएक्स यानी फ्यूचर एक्सचेंज प्लेटफॉर्म दिवालिया हो गया, जिसके चलते निवेशकों का बहुत नुकसान भी हुआ। बिटकॉइन की बढ़ती ब्याज दरें और इसकी कीमत का लगातार गिरना भी क्रिप्टो करेंसी से में मोह भंग का एक बड़ा कारण लोगों का रहा है। मंदी के चलते नौकरी खोने का भय, ये भारत विश्व के कई अध्ययन यह दिखाते हैं कि बढ़ती ब्याज दरों के खतरे, मुद्रास्फीति, मंदी के अनुमान सहित कई ऐसे आर्थिक कारक हैं जो नौकरी पेशा लोगों की नौकरी के लिए खतरा बन सकता है और इनमें मंदी सबसे बड़ा कारण है। दरअसल बढ़ती महंगाई के चलते मार्केट में डिमांड और सप्लाई की चेन बाधित हो गई है, जिसके चलते उद्योग अतिरिक्त खर्च के बोझ को कम करने के प्रयास में लगे हैं और अधिक लोगों की नियुक्ति से आप देखिए अतिरिक्त खर्च के रूप में दर्ज है। और सोशल मीडिया पोर्टल ट्विटर ने अपने नब्बे फीसदी कर्मचारियों को भारत से निकाल दिया है और वैश्विक कर्मचारियों की संख्या आधी कर दी है। अमेरिका के सबसे बड़े ऑनलाइन पेमेंट स्टार्टअप स्टाइप्स ने स्टाइप ने अपने चौदह प्रतिशत कर्मचारियों को नौकरी से निकाल दिया है और दुनिया के सबसे बड़ी ई कॉमर्स बिजनेस अमेजन ने भी दस हज़ार नौकरी हज़ार लोगों को नौकरी से निकाल दिया है। फेसबुक मेटा ने अपने तेरह प्रतिशत लोगों को निकाल दिया है। चाइम ने अपने बारह प्रतिशत कर्मचारियों को निकाल दिया है। इन सारी घटनाओं के चलते भारत में नौकरी गंवाने का खौफ लगातार बना हुआ है। तो ये कुछ घटनाएं घटी हैं हमें अर्थव्यवस्था में, तो इनके बारे में एक सामान्य जानकारी आप लोग जरूर रखिएगा अपने पास, ठीक है।